Hey guys, welcome back. I hope you are doing well. तो आज के वीडियो के अंदर बहुत सारी इंपॉर्टेंट updates है जो मैं आपसे यहाँ पर शेयर करूंगा। bitcoin के बारे में भी हम यहाँ पर बात करेंगे जो करंटली यहाँ पर seventeen thousand two four hundred dollars पर आ गया है। तो लास्ट हमने जो वीडियो बनाया था तब से दो सौ डॉलर का जंप जो है आ गया है। इट्स सो फनी, एक टाइम पे हज़ार हज़ार डॉलर के जो जंप थे वो हमारे लिए कुछ नहीं थे और आज की डेट में दो सौ डॉलर के जंप होते तो पूरा मार्केट एक्साइटेड हो जाता है। We get used to things very quickly, right? But charts के बारे में बात करेंगे साथ में। यहाँ पर फाइनली हमारा जो एफर्ट था ever since I came back for my from my trip कि uh, सारे एक्सचेंजेस जो है उनको हम बोलें कि प्रूफ ऑफ रिजर्व और मोस्ट इंपॉर्टेंटली अपने वॉलेट एड्रेस आप रिवील करें, जो मैं 2018 से बोल रहा हूँ। आप फाइनली उसके अंदर दो बड़े एक्सचेंजेस जो है उन्होंने फर्दर यहाँ पर रिलीज़ कर दिया, जहाँ पर पहले CoinDCX ने कर दिया था, उसके बाद uh, यहाँ पर कॉइन स्विच कुबेर ने किया और WazirX ने भी रिलीज़ किया। लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो आपके लिए जानना यहाँ पर इंपॉर्टेंट है और मैं आपको बताऊंगा मेरा रीज़न क्यों था वॉलेट एड्रेस को रिवील करने के लिए, पुश करने के लिए, एंड इसके बाद और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें which we need to look into, वो बात करेंगे। साथ में यहाँ पर जेमिनाई एक्सचेंज एंड डीसीजी का चल ही रहा है, मतलब there so much drama that is happening, मतलब ये लग रहा है इतना ड्रामा है किसी दिन एकदम से सब कुछ टूट के सामने निकल के यहाँ पर नहीं आ जाए। बट टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, आगे मूव ऑन करते हैं, चार्ट्स को यहाँ पर देखते हैं। आप सबसे पहले चार्ट्स के अंदर देखते हैं तो लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि करंटली अगर हम देखते हैं एक बेरिश फ्लैग बन रहा है और बेरिश फ्लैग इनवैलिडेट हो सकता है, लेकिन उसको इनवैलिडेट करने के लिए चार्ट्स पे कुछ पैरामीटर्स ऐसे मूव होने चाहिए जो बोले कि हाँ भाई एक्चुअल में ब्रेकआउट है। अगर आप सिर्फ टीए इस बेसिस पे करते हैं कि कैंडल कैसी मूव कर रही है, दैट मीन्स कि आप, आप रियल पिक्चर को नहीं देख रहे हैं। तो हमेशा सिनेरियो होता है अगर नीचे जाना है ऊपर जाना है, चार्ट्स में इंडिकेटर्स ये पैरामीटर्स जो जिस तरह से मैच करके मूव करते हैं वो सब आपको दिखाते हैं, बस आपको देखना आना चाहिए। एंड उस अकॉर्डिंग अगर आप प्लान करो तो लाइफ बिकम्स ईजी, जो ज़्यादातर लोग उसी को मिस कर जाते हैं, कैंडल के बेसिस पे ट्रेड कर लेते हैं और बाद में फिर फंस जाते हैं उसके अंदर। बट एनीवेज अभी अगर हम यहाँ पर बात करेंगे, लास्ट हमने बात करी कैसे यहाँ पर एक बेरिश डाइवर्जेंस बन रही है, एंड ये बेरिश डाइवर्जेंस जो थी वो मैंने बेसिकली यहाँ पर लास्ट जो हमारा एक तरह से जो अप पॉइंट था यहाँ पर एटीन थाउजेंड टू हंड्रेड डॉलर्स वहाँ से लिया था, जहाँ पर अगर आप देखोगे price आप देख सकते हो कहाँ पर थी, अभी कैंडल कहाँ पर है, आरएसआई लेकिन अगर आप देखोगे देखो यहाँ पर था, लेकिन आरएसआई अभी करंटली इसके अकॉर्डिंग कितना ऊपर चला गया, तो ये बेरिश डाइवर्जेंस बन रही है। अभी price दो सौ डॉलर तीन सौ डॉलर और ऊपर बढ़ गई और एक प्रॉब्लम पता है क्या हो रही है, ये डाइवर्जेंस और बड़ी बन रही है, क्योंकि अगर आप देखो अब ये देखो बड़ी वाली कैंडल, यू सी दिस, ये कैंडल कहां पर थी, इसका आरएसआई कहां पर था, और अभी अगर आप देखोगे हमारी जो आरएसआई की कैंडल है ऑलमोस्ट इसके लेवल पे आ गई है। तो ये दोनों के दोनों मियाँ बीवी हैं, इन मियाँ बीवी का साथ में चलना ज़रूरी है, कैंडल और आरएसआई का साथ में चलना ज़रूरी है। अगर साथ में नहीं चल रहे हैं मतलब दोनों में से किसी की गलती है, और गलती वैसे हमेशा हस्बैंड की होती है यहाँ पर, तो अगर वो गलती है तो भाई कभी ना कभी तो कुछ धड़ाम से झगड़ा होने वाला है यहाँ पर, फिर दोनों के दोनों समझौता करके साथ में हो जाएंगे। तो वही चीज़ यहाँ पर हमको दिख रही है और हमने काफ़ी बार प्ले आउट होते हुए देखने को हमको मिली है। सिर्फ इसको इनवैलिडेट करने के लिए अगर आप बोलो कि भाई ऐसा क्या होगा कि बेरिश फ्लैग भाई हट जाए यहाँ से, हमको नहीं चाहिए बेरिश फ्लैग, हमको जाना है, we want to go to the moon, तो उसके लिए सीधी सी चीज़ ये है कि हमको यहाँ पर एक अच्छा price जंप, एक अच्छी कैंडल हमको देखने को मिले इस वीक के अंदर, इनफैक्ट अब 19 भी नहीं रहा because the RSI level has cross this. In fact, I'll say <laughs> this is 21. So yeah, in fact, uh, this is something which has made it very strong. But still, $19,000 का आप देख सकते हो, लेकिन वहां पर भी रिजेक्शन के चांसेस आ जाएंगे because at this point it was still valid. But now with this, even अगर इस लेवल पे आते हैं, प्रॉब्लम ये रहेगा because we are still going to be below this, it won't make any sense. In fact अब ये हो गया कि हमको 21 के भी ऊपर जाना पड़ेगा। तो नाउ आई होप आपको समझ में आ रहा है मैं किस बेसिस पे आपको ये चीज़ बता रहा हूँ ताकि आप इवैल्यूएट कर पा रहे हो। 19 कब सही था? अगर हम ये जो पुराना आरएसआई है हम उसी के अकॉर्डिंग चलते हैं और आरएसआई भी उसके लेवल के नीचे रहता, लेकिन अब आरएसआई जो है वो पुराने इस लेवल पे आ गया। मतलब इतनी मेहनत करके हम सिर्फ इतना सा मूव कर रहे हैं, इतना चिन्ना सा। आरएसआई शो कर रहा है कितना बाइंग प्रेशर लग रहा है कि भाई बाय करो बाय करो, और एक कैंडल शो कर रहा है कि कितना इतना प्रेशर लगा रहे हैं, दम लगा रहे हैं, थोड़ा सा मूव कर रहा है। और पहले अगर मूव कर रहे थे आरएसआई देखो इतना सा मूव हुआ तो हम यहाँ पर थे, वही डिफरेंस यहाँ पर है। तो उस अकॉर्डिंग आई जस्ट वेट, क्योंकि देखो कल ट्वेल्थ ऑफ जनवरी भी है, कल सीपीआई नंबर्स आने वाले हैं और उसके बाद क्या स्टेटमेंट होती है that's going to be very important, worth keeping an eye on. तो उसका भी काफ़ी इंपैक्ट हो सकता है। एंड यूजली हमने देखा है सीपीआई नंबर्स आने से पहले थोड़ा पॉजिटिव वगैरह मूवमेंट होता है, तो वील कीप ऑन इवैल्यूएटिंग, लेकिन अभी के लिए I will say just be careful, keep an eye here. अब नेक्स्ट मूविंग ऑन हम यहाँ पर बात करते हैं प्रूफ ऑफ रिजर्व की, जो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एंड ये प्रूफ ऑफ रिजर्व काफ़ी लोग बोलते हैं कि आप क्यों मांग रहे हो, इंडियन एक्सचेंजेस यूज़ कौन करता है। देखो मांगने का रीज़न ये है कि हम इंडिया की कम्युनिटी को हम लोग ही हैं जो यहाँ पर देखो रिप्रेजेंट करते हैं, और अगर मैं भी खुद भी इंडियन एक्सचेंजेस पे इतना ट्रेड नहीं करता हूँ तो बहुत सारे यूजर्स हैं जो यहाँ पर ट्रेड करते हैं। एंड इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर हम लोग जहाँ पर चीज़ें लगती कि ज़रूरी है यूज़र के लिए उस चीज़ के ऊपर कंसर्न रेज करें। अगर यहाँ पर ये प्रूफ ऑफ रिजर्व सामने नहीं आते हैं ना, वॉलेट एड्रेस नहीं आते हैं, तो हमको आगे भी केसेस देखने को मिल सकते हैं जहां पर एक्सचेंजेस कोलैप्स हो सकते हैं। कितने सारे एक्सचेंजेस दिखते हैं आज की डेट में, आप खुद देख सकते हैं हमारे सामने आए हैं, जिनको देख के आप बोल सकते हैं कि कितने अच्छे एक्सचेंज है, इतने बड़े बड़े इन्वेस्टमेंट उनके अंदर, लेकिन वो हुए ना कोलैप्स। अगर आप देखोगे एफ टी एक्स कोलैप्स हो गया, इंडिया के अंदर भी अगर आप देखो वॉल्ट भी तो कोलैप्स हो गया, आप सेल्सियस देख लो यहाँ पर कोलैप्स हो गया, लूना वाला कितना बड़ा डिजास्टर हुआ, थ्री एरो का। तो ऐसे इतने सारे प्लेटफॉर्म जो हमारे सामने जो वेल नोन नेम है, जिनको हर कोई ट्रस्ट कर रहा है, जिसपे बड़े बड़े वीसीज तक ट्रस्ट कर रहे हैं, तो उनको तो यूजर्स की ट्रस्ट की तो बात अलग ही हो जाती है। तो वहां पर वो कोलैप्स होते हैं, तो उन्हीं को सेफगार्ड करने के लिए ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। कल को कोई भी एक्सचेंज कोलैप्स हो सकता है, लेकिन हम क्या कर सकते हैं, अपनी तरफ से प्रिकॉशन तो बोल सकते हैं कि यार आप ये डिटेल्स दो। इसी कारण मैं इन चीज़ों के लिए बोल रहा था कि मतलब we need to ask them कि आप इस चीज़ को प्रोवाइड करो। And thankfully now they have listened काफ़ी <laughs> रिक्वेस्ट करने के बाद। So I am I am really happy कि फाइनली चलो यहाँ पर जो है इतना बोलने के बाद कम से कम रिलीज तो किया। तो कॉइनस्विच कुबेर ने जो है अपने प्रूफ ऑफ रिजर्व और wallet address, more I am more happy about wallet address जो रिलीज किए हैं वो कर दिए हैं। साथ में WAZIRX जो है उन्होंने भी यहाँ पर कर दिया, तो इस शीट को भी हम यहाँ पर अपडेटेड कर देंगे। अब एक चीज़ जो सामने यहाँ पर निकल के आई ना, वो ये कि अगर आप देखोगे रिसेंटली Binance और WAZIRX का केस हुआ था जहाँ पर उनका चल रहा था, बस Binance ने बेसिकली बोल दिया कि नहीं WazirX हमारा नहीं है, मतलब वो चल रहा है। लेकिन मेन ये था कि भाई जो यूजर crypto बाय कर रहे हैं और एसेट्स बाय कर रहे हैं, वो एसेट्स कहाँ पर हैं? वो WazirX के पास हैं, वो Binance के पास हैं, वो कहाँ हैं? तो उसको लेके अब आंसर विच आई वांटेड, लेकिन कोई दे नहीं रहा था, कोई डायरेक्ट आंसर मेरे को दे नहीं रहा था इस बारे में, वो अब फाइनली यहाँ पर निकल के आया which I was looking forward to. 90% अगर आप देखोगे यूजर के जो एसेट्स हैं वो Binance के वॉलेट में होल्ड यहाँ पर होते हैं। तो आपने जो भी, अगर आप, ये, ये बात नहीं हो रही कि Binance के ऊपर आप ट्रेड कर रहे हो तो वो वाला नहीं, जो सिर्फ WazirX को यूज़ करते हैं और वहाँ पर crypto को बाय करते हैं, तो उनके 90% जो एसेट हैं वो Binance के ऊपर रहते हैं। और जिसको लेके ये रिपोर्ट भी सामने आई है which I am trying to figure out कैसे मैं चेक करूँ, क्योंकि हर जगह तो इन्होंने Binance, Binance, Binance 4, Binance 1, Binance 2, ये Binance के वॉलेट्स का एड्रेस दे दिया। So I am not sure इसमें से कितना क्या है, मतलब there is not much to look at this. तो इससे एक चीज़ ये सामने निकल के आ रही है कि 90% ऑफ द फंड्स, मतलब इंडियाज बिगेस्ट एक्सचेंज, WazirX जैसा बोलते हैं, उनके 90% ऑफ द फंड्स जो यूजर फंड्स हैं वो किसी इंटरनेशनल एक्सचेंज पे, वो इंडिया में नहीं है। तो ये this is something which has come forward. But anyways, anyways I am happy कि एटलीस्ट ये डिटेल्स जो है हमारे सामने निकल के आई हैं। एंड, CoinDCX हो गया, उनका प्रूफ ऑफ रिजर्व है, वहाँ पर भी कुछ चीज़ें which I have noticed and I am, I मतलब उस पर और मैं चीज़ें कर रहा हूँ बिकॉज, uh, uh, काफ़ी सारी चीज़ें देखने के लिए। कॉइन स्विच कुबेर को भी लेके कुछ चीज़ें हैं which I have notice which is not in the right place, तो उसको भी लेके मैं और रिसर्च कर रहा हूँ because I don't want to be wrong. And WazirX को लेके अभी मैंने ये देखा है, but there are more things worth looking at and keeping an eye on. ये एक स्टेप था कि ये लोग डिटेल्स रिलीज करें, अब ये डिटेल्स आ गए, अब इसके बेसिस पे बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जो आने वाले टाइम पे हम रेज करेंगे। एंड रेज करने का मेन रीजन ये, इट्स फॉर द यूजर्स, मतलब ज़रूरी नहीं है ये चीज़ें रेज करना, लेकिन अगर हम लोग नहीं करेंगे तो फिर कैसे हम ये ट्रस्ट भी कर सकते हैं कि आगे जाके कोई कोलैप्स नहीं हो। हो सकते हैं यार, आपके सामने इतने सारे जब प्लेटफॉर्म कोलैप्स हो गए तो आगे और भी हो सकते हैं, this can happen again, right. तो it's important and thank you to everyone जो मेरे साथ ढीठ बन के ट्वीट कर रहे थे, बाकी इन्फ्लुएंसर्स को भी थैंक यू, उन्होंने भी यहाँ पर किया, इन पूरी चीज़ के अंदर किया। हम सब साथ में करेंगे तो एक्सचेंजेस को जवाब देना पड़ेगा, दिया इन्होंने यहाँ पर, अब बाकी एक्सचेंजेस भी सामने निकल के आए दे तो it's going to be good, but at least I am happy कि चलो यहाँ पर ये इन्फॉर्मेशन आ गई है, इन्होंने रिलीज करी है। अब next moving on, DCG and Grace के लिए दो, जब भी बिलियनियर्स फाइट करते हैं परेशान लोग यहाँ पर हो जाते हैं। अब यहाँ पर एक और ओपन लेटर जो है यहाँ पर कैमरॉन विंकलवॉस ने दे दिया है, जो जेमिनी एक्सचेंज को ओन करते हैं, और उन्होंने यहाँ पर ये बोला है कि वो बोल रहे हैं कि बैरी सिल्बर्ट को आप यहाँ पर इनकी जो पोजीशन है उससे आप रिमूव करो, एज सीईओ इनको हटा दो, ये सीईओ नहीं रहनी चाहिए क्योंकि इन्होंने एक तरह से हमको लाई किया और हमारे 340 अर्न यूजर्स जो हैं उनको हम रिवॉर्ड नहीं दे पा रहे हैं क्योंकि हमारे पैसे जो हैं आपके एक्सचेंज के ऊपर, जेनेसिस जो है उसके ऊपर अटके हुए हैं। इसको लेके यहाँ पर बैरी सिल्बर्ट का भी एक रिस्पॉन्स आया, लेकिन बेसिकली ही सेट कि हमने बहुत इन्वेस्टमेंट कर रखा है अराउंड 200 कंपनीज के अंदर और हम इतने टाइम से हमने ट्रस्ट बिल्ड किया, तो we are not going anywhere. एक दूसरे को बैश करने से better it is better that we work together. So this is what they have said and we'll have to see ये किस तरह से टर्न आउट करेगा। देखो news तो बहुत सारी आ रही है, ये news ये आ रही है कि Binance के ऊपर भी इन्वेस्टिगेशन हो रही है, news ये आ रही है कि इनके ऊपर भी इन्वेस्टिगेशन चालू हो गई है ग्रे स्केल के ऊपर।
news ये आ रही है कि जेमिनाई के ऊपर भी हो रही है, मतलब बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आई, बट वी डोंट नो इसमें से कितनी फड है कितनी रियलिटी, क्योंकि ऑफिशियल चीज़ें सामने आई नहीं है। लेकिन बैकग्राउंड में समथिंग इज डेफिनेटली हैपनिंग, क्योंकि मैंने पहले भी बोला था एफ टी एक्स का कोलैप्स एक बड़ा कोलैप्स है, वो काफ़ी डीप थे, तो उनके कोलैप्स होने के बाद और भी कैस्केडिंग इफेक्ट देखने को मिल सकता है। अब इन लोगों ने, इनकी गलती है कि नहीं है वो टाइम आने पर पता चलेगा, अभी हमको कुछ नहीं पता, वी डोंट नो। कल को एकदम से जैसे एफ टी एक्स का कभी लगा था ऐसा होगा एफ टी एक्स के साथ, एकदम से हो गया ना, तो यहाँ पर इनका भी पता नहीं है, एकदम से कुछ भी हो सकता है। तो जब तक वो होता नहीं, मैं तो ये बोलूँगा सेफ गार्ड थोड़ा सा रखो, एंड इट्स इंपॉर्टेंट अपने फंड्स जो है अपने पास ही रखो यार, थोड़ा सा रख, कुछ टाइम तक के लिए निकाल लो, अपने पास रख के मत करो ट्रेडिंग, इट्स बेटर अपने वॉलेट्स में रखो, बाद में मूव कर लेना। और ज़्यादा लग भी रहा है तो थोड़ा सा फंड रखो अपने एक्सचेंज पे, बाकी अपने वॉलेट पे रखो, इट्स बेटर। मैं तो यही अभी प्लान कर रहा हूँ जब तक ये चीज़ें, मैं I don't trust anyone, I don't trust Binance, I don't trust any exchange, I trust myself. Satoshi Nakamoto, Nakamoto ने भी bitcoin को यही सोच के बनाया था और उसी चीज़ को मैं फॉलो करता हूँ और वही चीज़ मैं भी करता हूँ और आपको भी मैं यही चीज़ रिकमेंड करूँगा, don't trust any exchange, anyone, right. बाकी एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट यहाँ पर ये हुआ है कि माइक्रो स्ट्रैटेजी ने अराउंड 13% अपने जो शेयर्स हैं वो ऑप्शनल बाइंग के अंदर एक डील है उनकी, जो यहाँ पर ग्रुप वन जो एक ऑप्शन ट्रेडिंग यहाँ पर बेसिकली ऑफर करते हैं उनके साथ करिए। इसका बेसिकली मतलब ये है कि बेस्ड ऑन सर्टेन कंडीशंस वो यहाँ पर माइक्रो स्ट्रैटेजी के 13% शेयर जो है वो बाय कर सकते हैं। अब इसमें इंपॉर्टेंट चीज़ देखने की होगी कि अगर ये जो अमाउंट है ये यहाँ पर जो माइक्रो स्ट्रैटेजी को मिलता है, क्या उसको यूज़ करके bitcoin को बाय किया जाता है या फिर ये अभी उनको फंड्स में वो कहीं ना कहीं शॉर्ट है, दे नीड एक्स्ट्रा फंड, इस कारण वो उस फंड्स को पाने की यहाँ पर कोशिश कर रहे हैं, वो काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर इंपॉर्टेंट रहेगा। प्लस अगर यहाँ पर ग्रुप वन आते भी हैं तो क्या उनको किसी तरह से यहाँ पर bitcoin का एक्सेस मिलता है? अगर वो ट्रेडिंग में ही चीज़ों को करते हैं तो क्या ऐसी पॉसिबिलिटी होती है कि आने वाले टाइम पे कहीं ट्रेडिंग के अंदर माइक्रो स्ट्रैटेजी यहाँ पर आए हैं, प्रॉब्ली वो भी कोई E T F, E T F के लिए यहाँ पर ट्राई करें, वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ हो सकती है जो आने वाले टाइम पे यहाँ पर रिवील होगी। बट गाइस ओवरऑल आज के वीडियो में यही update. बाकी what are your view points about bitcoin, proof of reserve, wallets, address जो सामने निकल के आ रहे हैं, ये जो ड्रामा चल रहा है बिलियनियर्स के बीच में, Genesis, Gemini, Grayscale, digital currency group, do let us know in the comments. And अगर आपको ये updates अच्छे लग रहे हैं गाइस, वीडियो को लाइक करना मत भूलना और सब्सक्राइब करना मत भूलना। बाकी मिलेंगे अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए bye and take care, bye bye.